अब लोगडाउण बाहर निकलाक्त है जोर्विक नकाते सब्सक्राइब कुछ औरMayuka स्टार्ट को करते हैं अगर अमस्टे पहले तो रास्तों में बंद हो गई तो अइसे में भी है को पैट्रोल ही चेक यह टीवस्ट स्ट प्रम में है आपका चाहिए कोई भी वाइक हो अगर आपके उस्ट है करना का आप मेर में हो को सभी वडरी ठाउरे इसका इंत्र नीचे अद्क में नीचे में जया ह में पहचान होता तो इस्में तीर का ओपशन होता है इसमें तीर नहीं दिया गया है इसमें दूसरा चीज है यहां पे आप देख सकते हैं कि यहां पे एक लोगो बनावा होता है यह देख रहे हैं यह इससे जब हम उपर करते हैं तो इससे पता चलता है कि यह रिजब लगा हुआ है इसके हिसाब से और जब हम नीचे करते हैं इ एक रखिया को आपको बैक कि अगर चला है चलते चलते बाइक बंद हो गई तो आपको फर्षटे में यही पीज़ा आपको देखना है हो सकता है कि आपका में करते पैट्रोल खतम हो गया हो और रिजप लगाने पर लगाना पड़े तो ऐसे में आप पहले रिजप लगा कि द तो ऐसकेया ड्राल इसा होड़ा जाया और ये असे प्लिकर मार को इसोड में iso और तो ट्रहा हों तो यहां से फुक नारना है तो फिर यह पैट्रल निसे गिर जाएगी यह जो बात होती है घ। सत नगे दूसरा चैस्ट नगेदो आप दूसरा टीपस दोस्तों यह है कि आप जैसे आपके भाइक घर पे खड़ी है और या फिक चल रहे हैं चलते चलते बंद हो गई तो इसे में दूसरा टीपस यह है कि कीक चेक करना चाहिए कि हमारा बीच में जाए की प hubs उच्वागार Rainbow कीले सुल करें यह छ बाए पर्ते में रुखता नहीं है तो फिर कंपरेसर की समस्या है अगर एक Q2роп रूख रहा है तो इसे मिप पलख खोल नचाहिए झाल मुनmarkt आप इस पेड़ेक्च रूजब में लगाएं इस हल्डर में लगाएं और आप यहां पर इस तरीके से लखें पलक को धियान रहें कि इस जगे पर ऊंवी नौ के यहां पर इधर रखें फिर इधर पकड़कर के और यहांले लगा लगा के आपको डायक्ट learners तरीके से तास करना है बौडी में और के दमानाना है चाहबी ओन करके तो देखना है कि current बिल्कुल पलक में आता है कि नहीं आता है तो मैं आपको दिखा रहा हूं कि किस तरीके से current उसमें आना चाहिए तो दोस्तों यह spark plug है देखिए यह spark plug है इस हिस्से को आपको body में touch करना है यहाँ पे holder लगाना है इसमें holder लगाना है पलक का और इससे आपको body में touch करना है फिर कीक दबा की आपको check करना है कि इसका current है यह current कहाँ आ रहा है जो अगर पलक आपका सही रहेगा तो current इस black वाले से लेकर आगे आना चाहिए current यहां से लेकर ऊपर करेंट आएगा अगर आपका सही रहेगा पलक तो अगर पलक खराब है तो यहां देख सकते हैं कि पलक खराब है तो इस बलेक से आपका सौट करेगा इस बॉड़ी में इधर चारो तरफ आपका सौटिंग करेगा चारो तरफ आपको करेंट देखाई दे ठीस पालक में बिनकुल भी करेंट नहीं आ रहा है ऊपर कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है तो आप खोल लिए तो फिर आप डियर्ट walk अब भॉल्ड निकालना है इस तार से आपको निकालना है और फिर तार को दूर में पकड़ के आपको ब्टी में एसे दूर रखना है उस तरीके से थोड़ा दूर रखना है और आपको चेक करना है कि दबाकर करएंड डरा की नहीं है अगर यहां से करेंटे रहा है ऑगो probkal को या फिर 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 कि भी आप डारेक्ट कर सकते हैं इस तारिक झाओ झालर के यहांको पता September हलडर आप को छॉख देना है या का पनाई करना हो अब यह जो दोड़ी बाइन रखने के सी तरीक से थो और फिर अप आप मोहांX कारूंगा तो भी आपको मैं बताऊंगा कि आप पलक को सही कैसे करेंगे अब दूसरा चीश चलो पहले आपको पता दो कि पलक को सही कैसे करना है अगर इस पलक में चारो तरफ करन्ट आ रहा है तो आपको पलक साफ करना चाहिए कलचतार लेकर इस तरह कलचतार लेना है और चारो तरफ इसमें दो तिन तार निकाल की चार्ट तर गुमाकी से साफ करना है यह साफ अगर हो जाता है तो साफ करने के बाद फिर चेक करनर देरा नहीं देरा तो आपको यह करना है कि एक प्लास लेना है या किसी भी चीज से इसे पकड़ के आप गैस चूले पर रखें और इसे गरम कर है कि यहां का जो जितना भी डास होता है कच्रा होता है वह जल जाए ठीक है तो आपका प्लाग बिल्कुल प्रॉपर फिर ठीक से काम करने लेगा जो सौर्टिंग होती है वह खतम हो जाती इस पलक की तो यह पलक आपका ठीक हो जाएगा अब मैं आपको बता रहू हूँ अ सट्वाइश करें लिक होने लगता है प्लक करने लेंगा औरफिर की च्टर नहीं होगे तो इसे में दो तरीका होता है कि आपका वाइग को आपकोола बिलग करना फड़ेंगा या फिर अगरैट बहुत भी दीट्प सनीए तो आप बाहर रोप्लों आपके बाहर बोगों नह आपके बाद इस तरह कोई पैचकस रहता है तो यहां से इस नट को खोड़िए यह कार्वेटर में और पैट्रोल निकालने के लिए नट दिया जाता है इसे आप लूच करेंगे और यहां से पैट्रोल गिरेगा यहां से पैट्रोल गिरेगा और इस तरह से पाइप निकालना करने के बात दोस्तों आपको क्या तुमिस हरा नब रखनाना और अपको यहां पे पया करना एक कपड़ा लेना हां है और कपड़ा लेकर इस जगह पर उगली रखना यह इस सुराग पर उंगली रखना और किक दबाना है चार-पांच मरतवा किक दबाना है आपकी कंप्रेसर बढ़ जाएगी तो हैड में एका जो वाल होता है वाल में जो भी कपिचरा या डस्ट होगी या अगर सूखा हुआ होगा जला होगा तो वहां पर थोड़ा गीला हो जा आप पैट्रोल नहीं डालना चाहते हैं तो आप इंजन ऑईल भी डाल सकते हैं यहां से इंजन ऑईल डाल सकते हैं जैसे आप इस तरह का हमारे पास आप जालने का तो हम इस तरह के से अंदर डालते हैं थोड़ा सा और फिर यह काम हो जाता है तो ज्यादा जो बहतर होता है दोस्तों वह इंजन ऑईल ही डालना चाहिए पैट्रोल डालने से और भी प्रब्लम बढ़ती है यह वड़ती है कि पैट्रोल जो होता है कि जहां भी पैट्रोल गिरता है वहां की जो डाष्ट रहा होता है वह और भी उखड़ जाता है तो इसके पिश्टन पर जो कच्रा है तो आप ये भी कह सकते हैं यह भाई कर स्टार्ट एक होजाएगी और दोस्तों कोई प्राइब है अगर कि सारी बात हैं हम इस वीडियो में आपको नहीं बता पाएंगे तो आशा करता हूं दोस्तों कि वीडियो सब को फायदा होगा वीडियो को लाइक और शेयर करें और एक चीछ मैं आपको बता दो बाइक आपकी स्टार्ट है और मिसिंग हो रही है चलते चलते जटके ले रही है तो ऐसे में भी आपको पलक चैंज करना चाहिए और यह जो कार्वेटर का जो ओवर्फुलो वाला वोल्ट है यहां से आप सारा पैट्रोल निकालें पिर वहां से खोलें इसे टाइट करके अप फिर एक बार स्टार्ट करके देखें इसके अंदर जो अगर पानी का असर होगा जो जैड में पानी चला याता उसी यह से मिसिंग करती है जटके लेती है वह सारा पैट्रोल निकाल लेके बाद आपकी बाइक यह सही हो जाएगी ठीक है यहां से कोई प्रावलम नहीं है आपकी जो कंप इस आपको फायदा होगा वीडियो को लाइक को शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करके साथे बेल अलकिंग को प्रेस करें थैंको दोस्तों थैंक्स पूर वाचिंग